So hello guys, welcome back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। सो गाइस, जैसे कि आपने थंबनेल के अंदर देख ही लिया है, आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र की बुक का चैप्टर नंबर 11, जिसका नाम है बाजार के रूप। इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट mcq क्वेश्चंस के रिगार्डिंग, जिसकी एग्जाम में आने की जो पॉसिबिलिटी है वो कहीं ज्यादा है। मेरे भाई, अगर आप दुनिया के किसी भी बोर्ड से बिलोंग करते हैं, चाहे आपका यूपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, झारखंड बोर्ड है, छत्तीसगढ़ बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है, सीबीएसई बोर्ड है, कोई भी बोर्ड है आपका दुनिया का, किसी भी कक्षा से आप बिलोंग करते हैं और भैया आपके पास व्यष्टि अर्थशास्त्र की बुक है, तो आप इन क्वेश्चंस को प्रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि इन क्वेश्चंस के आने की जो पॉसिबिलिटी है वो एग्जाम में कहीं ज्यादा है। और ये पीडीएफ आप किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं ये भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में जरूर बताने वाला हूँ, तो वीडियो को बहुत ही ज्यादा ध्यान से देखिएगा, वीडियो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त और बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो बिना बकवास के मुद्दे को शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन के अंदर ये कहता है कि किस प्रकार के बाजार के अंदर एक फर्म जो है वो कीमत स्वीकारक होती है, purn pratiyogita के अंदर, ekadhikar के अंदर, एकाधिकारिक के अंदर या alpadhikar के अंदर। तो मेरे भाई आपको पता होना चाहिए केवल purn pratiyogita बाजार एक ऐसा बाजार होता है जिसमें फर्म कीमत स्वीकारक होती है और उद्योग कीमत निर्धारक होता है। उद्योग जो भी कीमत निर्धारित करता है फर्म को उसको स्वीकार करना पड़ता है, उस कीमत पर फर्म वस्तु की जितनी भी मात्रा चाहे बेच सकती है। ये बात आपको जो है ध्यान रखनी है purn pratiyogita बाजार के अंदर। क्वेश्चन नंबर टू की अगर हम बात करें तो कह रहा है एक फर्म जो है ना केवल कम कीमत पर ही वस्तु की अधिक मात्रा बेच सकती है। आप इस कथन को किस बाजार से संबंधित करेंगे? purn pratiyogita से, ekadhikar से, alpadhikar से या डोपोली से, किससे संबंधित करेंगे? तो आपको ये पता होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि purn pratiyogita में तो कीमत समान रहती है और alpadhikar जो है उसके अंदर भी बेसिकली कीमत समान ही रहती है, इतनी कोई चेंज नहीं होती। और ये जो है ये भी alpadhikar का टाइप ही होता है। तो ये तीनों तो जो है ये तीनों तो हो ही नहीं सकते। ekadhikar और एकाधिकारिक यही दोनों बाजार ऐसे होते हैं जिसके अंदर उत्पादक अगर अपनी वस्तु की अधिक मात्रा बेचना चाहता है तो केवल कीमत कम करके ही अपनी वस्तु की अधिक मात्रा बेच सकता है। ekadhikar मुझे ऑप्शन गिवन है तो उस पर लगा दूंगा। अगर एकाधिकारिक भी होता तो दोनों ही आंसर सही हो जाते। तो दूसरे का जो आंसर है वो जाएगा बी। क्या रहा है purn pratiyogita की स्थिति में जो है क्या चीज ठीक है? एक फर्म अधिक कीमत वसूल करने की सक्षम होती है, समान कीमत वसूल करने की सक्षम होती है, या आ, एक फर्म विद्यमान कीमत पर कितनी भी मात्रा बेचने में सक्षम होती है, या बी और सी दोनों। तो अभी मैंने आपको बताया कीमत समान रहती है, जो उद्योग कीमत निर्धारित करता है उसको स्वीकार करना होता है, एक समान कीमत रहती है उस पर वो वस्तु की जितनी भी मात्रा चाहे बेच सकती है। बी ऑप्शन और सी ऑप्शन दोनों ही बिल्कुल ठीक लिखे हुए हैं, इसलिए ये जो है इसका आंसर हो जाएगा थर्ड का डी।
अब हम बात करते हैं, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। कह रहा है ekadhikar के अंतर्गत फर्म का जो मांग वक्र है वो क्या दर्शाता है? कीमत और मांग में कोई भी संबंध नहीं है, कीमत और मांग में विपरीत संबंध है, कीमत और मांग के बीच में धनात्मक संबंध है, या इसमें से कोई भी नहीं। देखो यहाँ तो ये बेसिकली आपको कंफ्यूज कर रहा है, और भाई मांग वक्र क्या दर्शाता है? कीमत और मांग में विपरीत संबंध होता है। अब वो चाहे ekadhikar की बात हो या भाई एक कोई भी कोई भी मांग वक्र हो, मांग वक्र क्या दर्शाएगा? कीमत और मांग में विपरीत संबंध होता है, सिंपल सी बात है। तो चौथे का जो आंसर है वो हो जाएगा बी, बी जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच की अगर हम बात करें तो ये कह रहा है कि एक वस्तु के लिए विभिन्न क्रेताओं से भिन्न भिन्न कीमतें वसूल करना क्या कहलाता है? मतलब कि किसी उपभोक्ता को पांच रुपए की बिकी जा रही है, किसी को दस रुपए की, किसी को पंद्रह की, किसी को बीस की, एक ही वस्तु के जब अलग-अलग कस्टमर से अलग-अलग पैसे चार्ज किए जाते हैं तो वो क्या कहलाता है? वो कीमत विभेद कहलाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम के point ऑफ व्यू से। कीमत विभेद और वस्तु विभेद के ऊपर क्वेश्चन आएगा ही आएगा, इसको आप जो है अच्छे से पढ़ के जाइएगा। क्वेश्चन नंबर छह की अगर हम बात करें तो कह रहा है ekadhikar के अंतर्गत जो फर्म का जो कीमत पर आंशिक नियंत्रण होता है, पूर्ण नियंत्रण होता है, कोई नियंत्रण नहीं होता या इसमें से कोई भी नहीं। तो भाई ekadhikar के अंदर केवल वस्तु का एक ही विक्रेता होता है, एक ही बेचने वाला होता है, उसकी वस्तु की पूर्ति पर पूरा का पूरा जो है कंट्रोल होता है। तो सिक्स्थ का जो आंसर है वो हो जाएगा बी। कह रहा है कौन सा बाजार व्यापार गुट के लिए अनुकूल होता है? Purn pratiyogita, ekadhikar, alpadhikar या इसमें से कोई भी नहीं। मतलब कौन से बाजार के अंदर व्यापार गुट जो है बनता है, व्यापार गुट बनाने के लिए अनुकूल होता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि alpadhikar बाजार के अंदर जो चंद बड़ी फर्में होती हैं वो ज्यादा लाभ कमाने के लिए क्या कर लेती हैं, कार्टेल बना लेती है और जाके किस बाजार में घुस जाती है, ekadhikar के अंदर, वहां पे अधिक लाभ अर्जित करती है। तो किस बाजार के अंदर कार्टेल पॉसिबल है? alpadhikar के अंदर। एकाधिकारिक प्रतियोगिता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? एकाधिकारी मोनोपोलिस्टिक में कह रहा है कीमत पर पूर्ण नियंत्रण होना, मांग वक्र क्षैतिज सरल रेखा होना, प्रवेश और निकासी की स्वतंत्रता और विक्रय लागतों का अधिक होना। यहाँ पे आपको दिया गया है। तो कोई भी फर्म आसानी से आ सकती है, आसानी से जा सकती है मोनोपोलिस्टिक के अंदर, ठीक है। मोनोपोलिस्टिक के अंदर कोई भी फर्म आसानी से आ सकती है, आसानी से जा सकती है, कोई सरकारी रोक टोक नहीं होता, पूर्ण नियंत्रण होता नहीं है, मांग वक्र भी ऐसा नहीं होता और ये भी ऐसा नहीं होता है। विक्रय लागतें होती हैं लेकिन इतनी ज्यादा नहीं होती, ठीक है। तो इसमें जो सबसे सही ऑप्शन है वो है सी, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। एट्थ का जो आंसर है वो हो जाएगा आपका सी। उसके बाद कह रहा है क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की अगर हम बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में कहता है कि ekadhikar pratiyogita बाजार की कौन सी विशेषता ekadhikar बाजार के साथ मेल खाती है, वो कौन सा फीचर है जो ekadhikar के अंदर भी है और एकाधिकारी के अंदर भी है। पहले में कहता है एक विक्रेता तथा क्रेताओं की बड़ी संख्या, क्या ये विशेषता ekadhikar और एकाधिकारी दोनों में मिलती है? कीमत पर पूर्ण नियंत्रण, प्रवेश और निकासी की स्वतंत्रता और मांग वक्र का ढलान नीचे की ओर होना। तो भाई देखिए बात ऐसी है कि ये वाला जो फीचर है, दोनों का मांग वक्र जो है वो सेम, जैसे ए आर वक्र, एम आर वक्र, ए आर वक्र जो होता है वही डिमांड कर्व होता है। तो भाई चाहे purn pratiyogita ले लीजिए चाहे ekadhikar ले लीजिए, तो ये वाला जो फीचर है ये बिल्कुल सही है, क्योंकि ये वाला, ये वाला और ये वाला, ए बी और सी, ये तो तीनों अलग अलग हैं। ये फीचर्स जो है ekadhikar में मिलते हैं तो एकाधिकारी में नहीं मिलते, कुछ एकाधिकारी में मिलते हैं तो ekadhikar में नहीं मिलते, ये वाला दोनों में मिलता है। तो इसलिए नाइन्थ का जो आंसर है वो जाएगा डी। कह रहा है यदि एक फर्म का मांग वक्र क्षैतिज सरल रेखा है तो फर्म प्रचलित कीमतों पर कितनी भी मात्रा बेच सकती है, निर्धारित मात्रा बेच सकती है, सभी फर्म एक वस्तु की समान मात्रा बेचेगी, फर्म अपने उत्पाद में विभिन्नता ला सकती है। ये जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, ये जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है purn pratiyogita का क्वेश्चन पूछा गया है कि अगर फर्म का जो मांग वक्र है वो इस तरीके का है, ये फर्म का मांग वक्र है, ठीक है, तो इस कीमत पर वो वस्तु की जितनी भी मात्रा चाहे वो बेच सकती है, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो जाएगा ए, ठीक है। तो purn pratiyogita से ही आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, ए ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है। दसवें का जो आंसर है वो जाएगा ए। एक फर्म दीर्घकाल में भी असामान्य लाभ अर्जित कर सकती है, वो कौन सी फर्म है जो कि दीर्घ, चाहे अल्पकाल हो चाहे दीर्घकाल हो, उसको सुपर प्रॉफिट जो है वो मिलेगा ही मिलेगा। purn pratiyogita, ekadhikar, एकाधिकारी या उपरोक्त सभी, कौन सी वो फर्म होती है? तो आपको ध्यान रखना है केवल मोनोपोली मार्केट ही ऐसी है, चाहे अल्पकाल हो या दीर्घकाल हो, भैया उसका प्राइस पे पूरा कंट्रोल होता है, क्या करना है क्या नहीं करना, और बेचने वाला भी एक ही है। तो यही एक बाजार ऐसा है जो लॉन्ग रन या शॉर्ट रन दोनों में ही सुपर प्रॉफिट जो है वो अर्न कर सकता है। उसके बाद कहते हैं क्वेश्चन नंबर बारह में कि एकाधिकारी प्रतियोगिता की तुलना में ekadhikar के अंतर्गत एक फर्म का जो मांग वक्र है, ये एक रिपीटेड क्वेश्चन है एग्जाम में, कई बार आया हुआ है। आपको ये पता होना चाहिए कि जो एकाधिकारी प्रतियोगिता की तुलना में जो इसका जो मांग वक्र होता है वो कम लोचदार होता है। क्यों? क्योंकि वस्तुओं का निकट स्थानापन्न, ये हमने पीछे वाले चैप्टर के अंदर भी पढ़ा था, जहाँ पे मैं आपको बता रहा था ए आर वक्र के रिगार्डिंग जो क्वेश्चन आया था। तो इसका जो आंसर है वो है बी, के जो ekadhikar जो होता है उसका मांग वक्र कम लोचदार होता है, ठीक है, एकाधिकारी की तुलना में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वस्तु का निकट स्थानापन्न जो है वो नहीं होता। यहाँ लिखा है ekadhikar और यहाँ लिखा है एकाधिकारी, ठीक है। ekadhikar में वस्तुओं का कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होता है, ये इसका सबसे बड़ा रीजन है।
उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह के रिगार्डिंग। कह रहा है एक बाजार व्यवस्था जिसमें केवल दो ही उत्पादक होते हैं उसे क्या कहते हैं? जिसमें केवल दो ही उत्पादक होंगे उसको जो है, उसको जो है हम क्या बोलेंगे? ठीक है, एक ऐसा बाजार जिसमें केवल दो उत्पादक होते हैं उसे क्या कहते हैं? उत्पादक मतलब विक्रेता, बेचने वाला, ठीक है, उसको जो है, उसको जो है, उसको जो है हम ekadhikar बोलेंगे, द्विधाधिकार बोलेंगे, alpadhikar बोलेंगे, या इसमें से कोई भी नहीं? क्या बोलेंगे हम इसमें से उसको? आपको इस क्वेश्चन के अंदर सबसे पहली बात तो क्या ध्यान रखनी है, आपको इसके अंदर सबसे ज्यादा पहले उसने बोला है कि भाई दो उत्पादक होते हैं, उसका जो है केवल दो ही उत्पादक होंगे, ठीक है। जो alpadhikar जो बाजार होता है उसमें जो है चंद बड़ी फर्में होती हैं, ठीक है, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, कितनी भी हो सकती हैं। तो थर्टीन का जो आंसर है वो हो जाएगा आपका alpadhikar, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के अंदर कह रहा है कि एकाधिकारी प्रतियोगिता के अंदर जो प्रोडक्ट होता है वो कैसा होता है। तो एकाधिकारी के अंदर केवल समरूपी होते हैं, विज्ञापन आधारित समरूपी होते हैं, केवल विभेदी होते हैं, या विज्ञापन आधारित विभेदित होते हैं। तो कौन सा जो है एकाधिकारी मोनोपोलिस्टिक के अंदर, मोनोपोलिस्टिक के अंदर किस टाइप का प्रोडक्ट हमको देखने के लिए मिलता है? तो मोनोपोलिस्टिक के अंदर हमको विज्ञापन आधारित विभेदी होते हैं, मतलब यहाँ पे प्रोडक्ट डिस्क्रिमिनेशन जो है वो पाया जाता है। उसके बाद कहता है क्वेश्चन नंबर पंद्रह में कि जो औसत आगम का जो वक्र होता है ए आर वक्र, और उद्योग का जो मांग वक्र होता है वो एक समान होते हैं। ए आर वक्र और उद्योग का मांग वक्र जो है कौन सी मार्केट के अंदर, कौन सी मार्केट के अंदर बराबर होंगे? तो आपको ये ध्यान रखना है कि ekadhikar की स्थिति में, ekadhikar की स्थिति में ये दोनों जो है आपस में बराबर होते हैं। तो 15 का जो आंसर हो जाएगा ए, ए ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। क्वेश्चन नंबर 16 में कहता है कि जब एक एकाधिकारी कीमत विभेद को अपनाता है तो उस बाजार में कीमत अधिक होगी जहाँ मांग लोचदार है, इकाई लोचदार है, लोचदार है, बेलोचदार है, या इसमें से कोई भी नहीं। तो भाई जब बेलोचदार होगी तो ही ऐसा पॉसिबल है, कीमत विभेद वो कर रहा है, अलग अलग कस्टमर से अलग अलग पैसे वसूल कर रहा है, तो जब उस बाजार में कीमत अधिक होगी, कब कीमत अधिक हो सकती है? अगर मांग बेलोचदार है, ठीक है। बेलोचदार कौन सी होती है कि चाहे कीमत बढ़े या घटे मांग कम नहीं होगी, तो ही ऐसा हो सकता है।
alpadhikar के संबंध में कौन सा सही नहीं है? बड़ी फर्मों की छोटी संख्या, क्रेताओं के मध्य पूर्ण ज्ञान, फर्मों का अनिर्धारणीय मांग वक्र और गैर कीमत प्रतियोगिता। कह रहा है कौन सा जो है, कौन सा सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है ये हमको बताना। तो ये परफेक्ट नॉलेज जो है ये तो Purn PratiyogitaEkadhikar की विशेषता है, alpadhikar की विशेषता ये नहीं है। उसके बाद हम बात करते हैं अठारहवां, Purn PratiyogitaEkadhikar की स्थिति में उद्योग में सभी फर्मों की वस्तुएं केवल क्लोज सब्स्टिट्यूट होती हैं, विज्ञापन आधारित क्लोज सब्स्टिट्यूट होती हैं, विभेदकृत होती हैं, ये एक दूसरे के पूर्ण पूरक होती है। सभी Purn PratiyogitaEkadhikar की स्थिति में उद्योग में सभी फर्मों की जो वस्तुएं होती हैं, मतलब जितने भी जो गुड्स होते हैं, जो वस्तुएं होती हैं, जो Purn PratiyogitaEkadhikar के आधार पर जो फर्में बेचती हैं, वो जो है आपस में कैसे होते हैं, तो वो एक दूसरे के परफेक्टली सब्स्टिट्यूट होते हैं, जिसको एक दूसरे के प्लेस पे हम जो है यूज कर सकते हैं। बेसिकली आपसे, आपको अगर सबकी विशेषताएं पता है कि किस बाजार के अंदर कौन सी वस्तु बिकती है, तो आप बहुत ही आराम से इसको, बहुत ही आराम से आप इसको जो है कर सकते हैं। उसके बाद ये कहता है कि जो ये बहुत ही ज्यादा ध्यान से सुनेंगे, कह रहा है कि जो गठबंधन alpadhikar के अंतर्गत कीमत का जो निर्धारण है वो कौन करता है? उद्योगों, उद्योग के द्वारा, फर्म के द्वारा, कीमत नेता के द्वारा, या इसमें से कोई नहीं। गठबंधन, गठबंधन कौन सा होता है? अ, एक होता है क्लूसिव, एक होता है नॉन क्लूसिव। तो गठबंधन के अंदर आपको ध्यान रखना है कीमत नेता के द्वारा, कीमत नेता के द्वारा प्राइस जो है डिटरमाइन किया जाता है, प्राइस लीडरशिप के द्वारा, ठीक है। और समरूप वस्तुएं कौन से बाजार में बेची जाती हैं? गठबंधन alpadhikar में, गैर गठबंधन में, पूर्ण गठबंधन में या अपूर्ण गठबंधन में। तो होमोजीनियस प्रोडक्ट जो हैं वो कौन सी मार्केट के अंदर बिकते हैं? परफेक्टली जो होते हैं पूर्ण गठबंधन alpadhikar जो होते हैं, प्योर, क्या कहते हैं, प्योर क्लूसिव ओलिगोपोली जो होता है, ये ओलिगोपोली के कई सारे टाइप होते हैं, तो उसमें से जो perfectly close, perfectly क्लूसिव oligopoly होता है उसके अंदर जो है होमोजीनियस प्रोडक्ट बिकते हैं। तो बीसवें का जो आंसर है वो हो जाएगा सी, ठीक है जी। तो ये बीस क्वेश्चन है जो कि इस चैप्टर से बनते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट mcq है। आप इन क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे से पढ़ सकते हो। एग्जाम के point ऑफ व्यू से इन क्वेश्चंस के आने के जो चांस हैं वो बहुत ही ज्यादा हैं। आप इस पीडीएफ को किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में जो है मैंने लिंक डाल दिया है, वहां पे आप जाके इस लिंक पे क्लिक करके इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और एग्जाम में अपनी प्रिपरेशन जो है इससे कर सकते हैं, ठीक है जी। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, जिसमें हम बात करेंगे अगले वीडियो, अगले चैप्टर्स के रिगार्डिंग, ठीक है। तो अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर कर दीजिएगा, ताकि जो भी बच्चे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनकी प्रिपरेशन जो है वो बहुत ही अच्छे से हो जाए। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे। तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care.